कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। कल मैंने आपको इकोनॉमी का balanceofpayments के जो अकाउंट्स होते हैं, अर्थात भुगतान संतुलन से संबंधित जितने भी खाते हैं उनके बारे में बताया था कि चालू खाता क्या होता है, चालू खाते के दो भाग कौन से हैं, दृश्य खाता या अदृश्य व्यापार या दृश्य व्यापार, या अर्थात विजिबल इनविजिबल जो होते हैं आपके, यानी जिसको आप ट्रेड अकाउंट्स आप भी बोलते हैं, उसके अंदर जो ट्रेड वाले में है वस्तुओं का व्यापार होता है, मतलब जो दृश्य व्यापार होता है यानी गुड्स का होता है, अर्थात अदृश्य में जो होता है वो सेवाओं का होता है, सर्विसेज का होता है, सर्विसेज में क्या आती हैं। इसके अलावा जो ग्रांट्स हैं या जो एक तरफा ट्रांसफ़र होता है मनी फॉरेन से हमें, वो किस्म हम लोग रखते हैं, ये सब बताया था। इसके बाद मैंने आपको Capitalaccount बताया था, सरकार का पूंजी खाता, उसमें कौन सी चीज़ रखते हैं। मैंने क्या कहा था, जिससे आपकी एसेट्स का क्रिएशन होता है या जिससे लाइबिलिटीज़ चेंज होती हैं, चाहे आपके ऊपर आए या आपके ऊपर कम हो, वो सारे के सारे चीज़ें हम किसमें रखते हैं, Capitalaccount में। और तीसरा भी मैंने बताया था जो ऑफिशियल था, जिसमें आईएमएफ वगैरह से संबंधित हम पैसा लेते हैं उसको रखते हैं, ठीक है। तो वो बहुत ईजिली आप लोग समझ गए होंगे। आज हम कुछ उसके आगे को पॉइंट देखेंगे बच्चों जो आपको समझने हैं, ठीक है। तो आपको किस तरीके से इन चीज़ों को देखना है वो आपको लिखना होगा, ठीक है। तो नोट करके लिखिए आप लोग, ये आपके नोट में आएंगे, ठीक है। नोट करके लिखिए पॉइंट नंबर वन, यानी इस नोट के अंदर पॉइंट नंबर आप में क्या लिखना है, हमेशा याद रखना जो हमारा Currentaccount था उसके अंदर मैंने पहला पढ़ाया था आपको व्यापार खाता, अगर आपको ध्यान होगा पहला मैंने पढ़ाया था व्यापार खाता, जिसको आप विजिबल अकाउंट भी बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखना व्यापार खाते की विशुद्ध स्थिति अर्थात net position of trade account या अपने आप में विजिबल अकाउंट, तो उसमें क्या होता है, व्यापार खाते की विशुद्ध स्थिति को balanceoftradeaccount कहा जाता है, ठीक है। तो लिखो व्यापार खाते की विशुद्ध स्थिति, व्यापार खाते की विशुद्ध स्थिति, विशुद्ध के मतलब नेट कंडीशन, ठीक है। व्यापार खाते की विशुद्ध जो स्थिति होती है, net condition of the trade account, तो इसको जो बोला जाता है बच्चों वो क्या बोला जाता है, balanceoftradeaccount कहा जाता है। विशुद्ध स्थिति को balance of trade account, balance of trade account कहा जाता है, ठीक है। इसको अब देखो, अगर कभी क्वेश्चन में आता है कि balanceoftradeaccount किस चीज से संबंधित है, क्या कहां पे क्या चीजें आएंगी, तो आपको याद रखना होगा कि जो व्यापार खाता होता है, व्यापार खाता मैंने आपको पढ़ाया था कल, कौन सा वाला होता है, उसकी विशुद्ध स्थिति। अब आपके समझ में बाकी तो सब आ गया लेकिन विशुद्ध स्थिति समझ नहीं आए, इसको बोलते हैं मतलब नेट पोजीशन, यानी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, यानी आप इसको बोलोगे नेट पोजीशन, यानी विशुद्ध को बोलते हैं इंग्लिश में नेट, ठीक है, net position of एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट, यानी आपने कोई चीज यहां से बाहर से मंगाई और आपने कुछ चीज या बाहर भेजी और आपने कुछ मंगाई, यानी जब आप किसी देश को कुछ चीज भेजोगे या कुछ यहाँ से ट्रेड व्यापार करोगे और उस देश से भी कुछ चीज लोगे, तो आपने अगर उस देश को भेजी तो आपको पैसा मिलेगा, उस देश से आपने लिए तो आपको देना पड़ेगा, यानी कहीं ना कहीं कंडीशन या आपने ज्यादा दिया होगा या उससे ज्यादा लिया होगा, यही तो होगा ना। उन दोनों का गैप देखोगे तो नेट पोजीशन क्या आई उसकी, उसी को बैलेंस ऑफ क्या बोलते हैं, ट्रेड अकाउंट बोला जाता है। यानी व्यापार खाते का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, यानी व्यापार खाते से अगर हम आयात और निर्यात को देखें क्या ज्यादा हुआ क्या कम हुआ, उनके बीच की स्थिति देखें, उसी को हम क्या बोलते हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड अकाउंट बोलते हैं, ठीक है। अब देखो बच्चों, जो बैलेंस ऑफ ट्रेड पक्ष है हमेशा ये पक्ष में भी हो सकता है, ये विपक्ष में, ये किसी देश के पक्ष में भी रह सकता है, उसके फेवर में भी आ सकता है, उसके अगेंस्ट, यानी उसको घाटा भी हो सकता है, फायदा भी हो सकता है। यदि ये नेगेटिव है, सपोज आपको इसमें घाटा हुआ है, ठीक है, तो घाटे की स्थिति होती है, और यदि ये चीज पॉजिटिव है तो हमें अधिशेष यानी हमें बैलेंस मिलता है, ठीक है। अब देखना ये क्या है, ये जो कंडीशन है ये क्या हो सकती है, जो व्यापार खाते की विशुद्ध स्थिति होती है ये या तो पक्ष में भी हो सकती है, पक्ष में यानी आपके फेवर में, या पक्ष में या विपक्ष में, कुछ भी हो सकती है। अब खुद ही बताओ आप, मैंने क्या कहा, जो हमारा ट्रेड अकाउंट था, ट्रेड अकाउंट आप अच्छे से जानते हैं जिसके अंदर हम वस्तुओं का व्यापार करते हैं। अब आपने वस्तुएं ज्यादा भेजी और वस्तुएं कम मंगाई तो आपको फायदा होगा, क्योंकि आप अगर उस देश को ज्यादा दे रहे हो तो आपको पैसा ज्यादा मिलेगा, लेकिन उस देश से भी उससे ज्यादा मंगा दे तो आपको घाटा होगा क्योंकि आपको चुकाना ज्यादा पड़ेगा। तो वही उसको देखेंगे हम कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का गैप कितना आया है, ठीक है। तो या तो ये आपके फायदे में होगा या आपके नुकसान में होगा। हमेशा याद रखना, यदि अगर आपके पक्ष में है, ठीक है, अर्थात यदि आपको इसका पक्ष मिला है यानी इससे फायदा हुआ है तो आपका ये सकारात्मक होगा, और यदि मतलब पॉजिटिव होगा, ठीक है, मतलब अगर आपके पास आपको अगर फायदा हुआ है, घाटे की स्थिति में है तो आपको नेगेटिव होगा, और सकारात्मक है तो वो अधिशेष स्थिति होगा, ठीक है। अब देखो पक्ष में अगर आपके देश में आया, अगर आपके पक्ष में, आपके देश के पक्ष में आया, यानी आपने उस देश को ज्यादा भेजा और उस देश से कम मंगाया, वर्ल्ड के साथ आपने ज्यादा ट्रेड किया, उससे कम अपने आप में मंगाया, तो आपके पक्ष में आया। अगर आपके पास पक्ष में आया तो आप क्या करोगे, पॉजिटिव स्थिति में, यानी आपके पास सरप्लस बचेगा पैसा, ठीक है, अधिशेष बचेगा, अधिशेष बचेगा, ठीक है। और अगर आपके व्यापार नेगेटिव है यानी विपक्ष में अगर आपका आया है तो आपके पास अधिशेष नहीं होगी, तो ये घाटे की स्थिति होती है। अगर विपक्ष में होगा तो घाटे की स्थिति, ठीक है। अब इसको एग्जाम्पल से, घाटे की स्थिति, ठीक है। अब देखना, हमेशा याद रखना जो हमने अकाउंट्स पढ़े थे, पहला मैंने पढ़ाया था Current account. तो Current account क्या बोलोगे आप सर? या तो ये पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, इतना ही तो बोलोगे आप। कॉमन सेंस है ना, आप उसमें जो गुड्स हैं उसके व्यापार का हिसाब किताब रखते हो। आपने ज्यादा भेजा यानी ज्यादा दूसरे देशों को भेजा तो आपको पैसा भी तो मिला होगा ना उसका, और आपने दूसरे देशों से ज्यादा मंगा दिया तो आपको पैसा देना पड़ा होगा। तो आप ये नहीं चाहोगे कि आप बाहर से ज्यादा मंगाएं, आप ये चाहोगे कि आप बाहर से ज्यादा दो। लेकिन आप कंडीशन कुछ भी हो सकती है, आपके पास सरप्लस बच सकता है या आप घाटे की स्थिति में आ सकते हैं, ठीक है। पहला लिखना। दूसरा लिखना बच्चों, जो अदृश्य व्यापार बताया था मैंने, यानी इसी Current account के अंदर एक तो व्यापार खाता था जिसको आप दृश्य अकाउंट्स बोलते हैं, जो अदृश्य खाते की विशुद्ध स्थिति को बैलेंस ऑफ इनविजिबल अकाउंट कहते हैं, ठीक है। लिखो अदृश्य खाते की, सेम हो गया, अदृश्य खाते की विशुद्ध स्थिति, अदृश्य खाते की विशुद्ध स्थिति को बैलेंस ऑफ इनविजिबल अकाउंट्स बोलते हैं, ठीक है। यानी बैलेंस ऑफ इनविजिबल अकाउंट यानी अपने आप में क्या हुआ, अदृश्य खाता, यानी अदृश्य खाते का भुगतान जो बोलते हैं बैलेंस ऑफ इनविजिबल अकाउंट। लेकिन ये कब बोला जाएगा, अदृश्य खाते की विशुद्ध स्थिति, यानी नेट पोजीशन ऑफ इनविजिबल, मतलब इनविजिबल अकाउंट, ठीक है, अदृश्य खाते की विशुद्ध स्थिति। अब इसमें भी वही है, आप इसमें भी सेम टू सेम चेक करोगे, आयात मतलब आपने बाहर ज्यादा भेजा है या बाहर से ज्यादा लिया है, इसी चीज को क्या बोलते हैं बच्चों, बैलेंस ऑफ इनविजिबल अकाउंट, ठीक है। ये भी पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकता है, ये भी क्या हो सकता है बच्चों, ये चीज भी या तो क्या होगी, पॉजिटिव होगी यानी सकारात्मक, या नेगेटिव होगी, ठीक है। अब कब पॉजिटिव होगी कब नेगेटिव होगी बताने की जरूरत तो है नहीं मुझे लगता है। क्यों? क्योंकि अगर आपने किसी देश के साथ ज्यादा इनविजिबल अकाउंट, इनविजिबल मतलब जो अदृश्य व्यापार, कल की क्लास देखना, अदृश्य व्यापार अगर आपने जो जो चीज अदृश्य में रखते हैं हम लोग सेवाओं को, उस किसी देश से आपने सेवाएं ज्यादा ली हैं तो आपको ज्यादा भुगतान करना पड़ेगा। उस देश को सेवाएं कम दी है, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड को सेवाएं कम दी है, सर्विसेज कम दी है, तो आपको भुगतान मतलब क्या करना पड़ेगा, कम पैसा मिलेगा। तो ये भी पॉजिटिव और नेगेटिव हो सकता है, ये तो नॉर्मल सा ज्ञान है, ठीक है, इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब देखो total current account, current account में ये भी आता है, ये भी आता है, लास्ट क्लास याद रखो। टोटल Current account यानी संपूर्ण चालू खाते की विशुद्ध स्थिति को Current account बैलेंस बोलते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट लिखो, टोटल Current account की विशुद्ध स्थिति यानी कुल चालू खाते की, इसको हिंदी में बोलना कुल चालू खा-, चालू खाते की विशुद्ध स्थिति यानी नेट कंडीशन, ठीक है, को क्या बोलेंगे, बैलेंस ऑफ Currentaccount बोलेंगे, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे बच्चों, बैलेंस ऑफ Currentaccount, ठीक, बैलेंस ऑफ Currentaccount बोलेंगे, क्यों नॉर्मल सा है। अब उसमें टोटल Currentaccount मतलब ये भी आ जाएगा, ये भी आ जाएगा, इन दोनों का टोटल देखेंगे हम कि टोटल क्या हो रहा है हमारे पास, क्योंकि Currentaccount में क्या आता है, दृश्य और अदृश्य दोनों व्यापार आते हैं। इसकी विशुद्ध स्थिति हम देखेंगे कि हमने किसी देश के साथ जो दृश्य और अदृश्य व्यापार है, विजिबल और इनविजिबल जो व्यापार है, हमने कितना उस देश को दिया है, कितना उस देश से लिया है, उनका हिसाब किताब रखेंगे, उसकी विशुद्ध कंडीशन को निकालेंगे तो हमारा ये हो जाएगा, ठीक है। ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। अब ये भी पॉजिटिव और नेगेटिव हो सकता है। नेगेटिव होने की स्थिति में Current account deficite शब्द का प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। ये भी क्या हो सकता है, ध्यान रखना। लिखो, ये भी सकारात्मक पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकता है, ठीक है। ये भी पॉजिटिव या क्या हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, ध्यान रखना। अगर ये सपोज पॉजिटिव है यानी, अ, मतलब सॉरी नेगेटिव है तो इसको बोलेंगे Current account deficite शब्द का प्रयोग बोला जाता है, ठीक है। Current account deficite लिखो, अगर यह नेगेटिव है तो इसके लिए Current account deficite शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। Current account deficite यानी चालू खाते का घाटा, इसको क्या बोलेंगे, चालू खाते का घाटा। हिंदी में क्या बोलेंगे, चालू खाते का घाटा। मतलब कुछ भी टर्मिनोलॉजी ऐसी नहीं है जो आपने नहीं सुनी। आपको पता है चालू खाता क्या होता है, चालू खाते में आप क्या-क्या रखोगे, चालू खाते का घाटा कब होगा, आपको पता है कि जब आप टोटल चालू खाते का जो आपने हिसाब किताब रखते हो उसमें आप विजिबल और इनविजिबल यानी दृश्य और अदृश्य व्यापार रखते हो। अगर आपने किसी देश के साथ टोटल जो Currentaccount में जो जो चीजें हम दर्शाते हैं उनका व्यापार किसी देश के साथ आपका हुआ है या पूरे वर्ल्ड के साथ अगर आपने टोटल निकाला, आपने उसका व्यापार जब किया, अगर आपको वो चीजें कम अपने देश में मंगानी पड़ी और आपने उन सर्विसेज या गुड्स को ज्यादा उस देश को भेजा, जितना ज्यादा उस देश को दोगे उतना आपको पैसा मिलेगा, फॉरेन करेंसी मिलेगी। और जितना उस मतलब वर्ल्ड के साथ आप कम व्यापार करोगे, अपने देश से कम चीजें, अपने देश में कम चीजें मंगाओगे तो आपको उतना कम भुगतान करना पड़ेगा। क्योंकि ऐसा नहीं कि, अ, इन, जो फॉरेन करेंसी होती है यानी जो, अ, इंटरनेशनल जो करेंसी होती है आपके देश में रिजर्व रहती है, रखना पड़ता है आपके पास। हर एक राष्ट्र चाहता है कि ऐसी करेंसी जो पूरे विश्व में मान्य हो या सब जगह चल जाती है, आपके पास जितना उसका भंडार होगा आपकी इकोनॉमी उतनी मजबूत होगी। अब आप चीजों को बाहर से मंगाए जा रहे हो, मंगाए जा रहे हो, आप ऐसा तो नहीं कि दस रुपए का नोट बीस रुपए का नोट देके मंगाओगे, आपको डॉलर में ही करना पड़ेगा या जो करेंसीज मान्य है उसी में करना पड़ेगा। आप बाहर से चीजें मंगाते गए, आपकी जो करेंसी है वो बाहर निकलती गई तो आपको घाटा ही होना है, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखना, Current account deficite क्या होता है। अब देखना, किसी भी राष्ट्र में एक मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट लिखना, किसी भी राष्ट्र में अगर सरकारी बजट में राजकोषीय घाटा, फिर शब्द आ गया फिस्कल डेफिसिट, याद करो उस टाइम पे क्या पढ़ाया था, और राजकोषीय घाटा होने के साथ साथ Current account deficite, चालू खाते का भी घाटा है, तो इसको बोलते हैं Twine deficite की स्थिति कहा जाता है। अगर ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है तो ये क्या बोलते हैं इसको, Twine deficite की स्थिति, ठीक है। लिखो, किसी राष्ट्र में किसी राष्ट्र में यदि चालू राजकोषीय घाटा, किसी राष्ट्र में यदि राजकोषीय घाटा व चालू खाते का घाटा दोनों पाया जाता है, फोर्थ पॉइंट, यदि किसी राष्ट्र में, यदि किसी राष्ट्र में राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट, यदि किसी राष्ट्र में राजकोषीय घाटा व जो अभी पढ़ा है चालू खाते का घाटा Current account deficite, ठीक है, चालू खाता घाटा दोनों पाया जाता है, दोनों पाया जाता है, तो इस स्थिति को, तो इस स्थिति को Twine deficite नाम से जाना जाता है, ठीक है। यानी इस स्थिति को क्या बोलोगे आप, Twine deficite, यानी जुड़वा घाटा बोलेंगे। ट्विन तो वही तो हुई ना, जुड़वा, तो ये डबल घाटा हो गया आपके ऊपर, दोहरा घाटा हो गया। क्यों? क्योंकि आपके बजट में राजकोषीय घाटा ऑलरेडी चल रहा है। अब कई बच्चे जैसे पहली बार मेरी क्लास में आ रहे होंगे, कभी इधर मार रहे होंगे अपने आप में, कभी इधर घुमा रहे होंगे, कभी ऐसे सर पटक रहे होंगे, कई ने तो वीडियो भी छोड़ दी होगी देखते देखते। क्यों? क्योंकि ऐसा है मौसमी छात्र हैं, कभी आए चैनल पे पढ़ा क्या पढ़ा रहा क्या, जबकि बच्चों इनमें से कोई भी टर्मिनोलॉजी ऐसी नहीं है जो आप पहली बार सुन रहे हो। मैंने आपको राजकोषीय घाटा चिल्ला चिल्ला के पढ़ाया था और यहाँ पे चालू खाते का घाटा तक पहुंचा दिया मैंने आपको। मैंने क्या कहा, अगर आपके देश में दोनों घाटे पाए जा रहे हैं तो इसको Twine deficite कहते हैं। अगर क्वेश्चन पेपर में आता है बाई चांस एग्जामिनर मेरा जैसा हो जो इस बात पे ज्यादा बिलीव करता हो कि आपके अंदर ज्ञान होना चाहिए, उसी ज्ञान से आपका एग्जाम निकलेगा। जैसे हाल ही में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष ने तक कह दिया, जो वनडे एग्जाम आप लोग करते थे जिसमें बच्चे को सोचना पड़े, यानी जो बीपीडीओ वीडियो का पेपर आया था उससे ये साबित होता है कि वन लाइनर का दौर चला गया है। ये सच है बच्चों, अभी भी आप अवेयर हो जाओ, वन लाइनर का दौर चला गया। आएंगे वन लाइनर क्वेश्चन, ऐसा नहीं है, लेकिन अब उसका दौर आपको स्टडी के साथ ही वन लाइनर निकालने पड़ेंगे। अब आप सोचोगे कुछ भी वन लाइनर पड़ जाए, कभी भी कुछ कभी भी कुछ नहीं हो पाएगा ऐसे, ठीक है, कड़वा है लेकिन सच है। तो Twine deficite मेरे ऐसे छात्र जो रेगुलर इन चीज़ों को फॉलो कर रहे थे, जब मैं पिछले कुछ टाइम से इकोनॉमी की क्लासेस पढ़ा रहा हूँ, तो उनके लिए बहुत मामूली चीज़ है, उंगलियों में घूम रही होगी उनकी ये इकोनॉमी। कह रहे होंगे अगर मतलब कोई पूछ भी दे आपसे, चल भाई बता Twine deficite क्या होता है, अब मेरा स्टूडेंट जाएगा और बोलेगा अरे भाई Twine deficite, फिस्कल डेफिसिट और Current account deficite अगर बोथ हम कहीं पे देख रहे हैं तो उस देश में Twine deficite होगा। अब उससे कहते हैं अच्छा रट के आया, उसने बोला ना ना रट के नहीं आया, समझ के आया हूँ। चल उसने बता पूछ बच चल बता भाई फिस्कल डेफिसिट क्या होता है। तुरंत उसके दिमाग घूम गया बजट में, बोला सरकार सर ने पढ़ाया था फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, बोला Current account deficite क्या होता है ये बता, तुरंत उसके दिमाग में आ गया Current account deficite. तो कहीं से कहीं तक क्वेश्चन पूछे तो आपको फेल होने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि आप कॉन्सेप्ट के साथ चीजों को पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो Current account deficite और ये दोनों पाया जाएगा तो क्या होगा अपने आप में Twine deficite. और इसका लास्ट पॉइंट लिखो बच्चों, फिफ्थ।
होता क्या है, जो हमारा Capitalaccount होता है, पूंजी खाता, मैंने कल पढ़ाया था, ठीक है। मैंने क्या कहा था, पूंजी खाता सरकार का एक ऐसा अकाउंट है जहां पर आप एसेट्स क्रिएट कर रहे हैं, एसेट्स को प्रभावित कर रहे हैं, यानी संपत्ति का अर्जन हो रहा है या संपत्ति सृजित हो रही है, या आपकी लायबिलिटीज, देयताएं, या आपके ऊपर उधारबाजी आ रही है या उधारबाजी कम हो रही है, इसी को तो लायबिलिटीज बोलते हैं ना, देयताएं। यानी जहां पे आपकी देयताएं प्रभावित होती हैं, जहां पे आपके जो संपत्ति एसेट्स का क्रिएशन होता है या एसेट्स वाली चीजें प्रभावित होती है, तो वो सारी चीजें हम Capitalaccount यानी पूंजी खाते के अंदर रखते हैं। बताओ कितना नॉर्मल सा है, बताओ आप अपने दिल पे हाथ रख के पूछो, क्या ये चीजें सुनी थी, आती थी आपको? नहीं आती थी। अब आप किताबें पढ़ो। कल एक बच्चा कमेंट लिख रहा था, सर आप जो ये पढ़ा रहे हो इसका पेज नंबर बता दीजिए, किताब में नहीं मिलेगा। मैं पेज नंबर से पढ़ाता ही नहीं हूं। मैं तो क्या करता हूं, किसी भी जैसे तीन चार किताबें हुई इकोनॉमी की, उसमें से जो आपके एग्जाम लायक आएगा या उसको कैसे समझाया जाए, अब इसको दिखा दो आप मुझे, चलो किसी भी पेज में, किसी भी किताब की किसी भी पेज में दिखा दो जिस सीरीज में मैं पढ़ा रहा हूं, किसी भी किताब में, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं, किसी भी किताब में कहीं पे भी आप दिखा दो, आपको चैलेंज है, जिस सीरीज में मैं पढ़ा रहा हूं किस किताब में ऐसा होगा ही नहीं, ठीक है। तो बच्चों ये बहुत मेहनत करके चीजें निकलती हैं, इतनी आसानी से नहीं निकलती हैं। तो राजकोषीय घाटा व चालू खाता घाटा जहां पाया जाता है उसको Twine deficite बोलते हैं। और लास्ट इसका फिफ्थ पॉइंट लिखना, मुझे लगता नहीं कि आपको इसमें कोई दिक्कत होगी। पूंजी खाते में होने वाले क्रेडिट प्रविष्टि, यानी कोई आपके अकाउंट में क्रेडिट हो रहा है, पैसा आ रहा है, यानी उसकी एंट्री हो रही है, उसको कैपिटल इनफ्लो यानी पूंजीगत अंतर्प्रवाह कहा जाता है, ठीक है। तो लिखो पूंजीगत अंतर्प्रवाह, यहां पे हेडिंग लिखो पूंजीगत अंतर्प्रवाह, इंग्लिश मीडियम वाले लिखना कैपिटल इनफ्लो, कैपिटल इनफ्लो, ठीक है। तो पूंजीगत अंतर्प्रवाह क्या है, तो पूंजीगत खाते में होने वाली एंट्री को, ठीक है, जो आपकी सरकार की पूंजीगत खाता है, पूंजी खाता जिसको बोलते हैं, पूंजी खाता में होने वाली एंट्री, होने वाली एंट्री प्रविष्टियों को, प्रविष्टि मतलब एंट्री जो हम करते हैं, ठीक है, एंट्री लिख दो आप लोग सीधे। तो पूंजी खाते में जो एंट्री हो रही है, जो क्रेडिट हो रहा है आपका, यानी पूंजी खाते में होने वाले क्रेडिट प्रविष्टियों को लिखो, मतलब पूंजी खाते में होने वाले क्रेडिट लिखो, यानी आपके अकाउंट में जैसे क्रेडिट हो गया, ठीक है, क्रेडिट प्रविष्टियों यानी एंट्री को, यानी क्रेडिट एंट्री बोलते हैं इसको, ठीक है, यानी क्रेडिट प्रविष्टियों को आप क्या बोलते हैं, पूंजीगत अंतर्प्रवाह। अब इसके एग्जांपल देखो, बाई चांस कभी क्वेश्चन में आ गया इनमें से कौन सा एक आपके पूंजीगत अंतर्प्रवाह का हिस्सा है, यानी कैपिटल इनफ्लो का हिस्सा है, तब आपको इसके एग्जांपल ध्यान में रखने पड़ेंगे। इसमें क्या आता है बच्चों, ध्यान से रखना, कोई भी विदेशियों द्वारा भारत में संपत्ति का निर्माण अगर किया जाए, ठीक है, लिखो विदेशियों द्वारा भारत में संपत्ति का निर्माण, विदेशी द्वारा भारत में संपत्ति का निर्माण। अब आपको सर ये कैसे, संपत्ति का निर्माण। अब बता, देखो कोई अगर आपने संपत्ति, कोई बहुत बड़ी बिल्डिंग बना दी, कॉमर्शियल बिल्डिंग बना दी भारत में, किसी कंपनी ने ही बना दी, तो क्या उस कॉमर्शियल जो बिल्डिंग बनाई उसको लैंड ऐसे ही मिल गया होगा हवा में? नहीं मिला होगा। तो उस लैंड को उसने परचेज किया होगा या मतलब उस पर लिया होगा क्या अपने आप में, क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनीज ले सकते हैं। आप रिहायशी रहने के लिए नहीं लेगा वो, लेकिन व्यापार के लिए तो ले ही सकता है। तो उसने संपत्ति क्रिएट की, उसने बड़ी बिल्डिंग बनाई, उसमें बहुत से उसने कर्मचारी रखे, इंप्लॉयज रखे, सरकार को उससे रेवेन्यू मिला। तो कहीं ना कहीं सरकार को इससे जो भी फायदा होगा, ऐसे तो देगी नहीं सरकार, तो आप कहाँ रखोगे उसमें, इसमें रखोगे, ठीक है। दूसरा, जैसे भारतीयों द्वारा विदेशियों से ऋण लिया जाए, चाहे अगर कोई भारतीय है, भारतीयों द्वारा विदेश से ऋण, अब विदेश से ऋण लोगे तो कहाँ आएगा, अकाउंट में तो आएगा ना सरकार के, विदेश से ऋण। तो अब ऐसा तो नहीं कि रुपये में वहां से ऋण देगा वो। अब ये ऋण जो होता है बच्चों, चाहे सरकारी हो या निजी, ये दोनों ही कहाँ आएगा आपका, सरकारी ऑब्लिक प्राइवेट भी आएगा, तब भी आप गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों अगर हम बाहर से ऋण लेते हैं तब भी हम इसको पूंजीगत अंतर्प्रवाह बोलते हैं, क्योंकि पूंजीगत खाते में आ रहा है। मैंने बड़ा पढ़ाया भी था आपको कि ये पूंजीगत चीजें क्या होती हैं, ठीक है। तीसरा लिखो, विदेशियों द्वारा भारत से लिए गए ऋणों का पुनर्भुगतान किया जा रहा हो, ठीक है। कोई विदेशी है, उसने भारत से ऋण लिया और उसका वापस कर रहा हो, लिखो विदेशियों द्वारा भारतीयों से लिए गए ऋण का पुनर्भुगतान, भारतीयों से लिए गए, ये तो आप वैसे भी समझ सकते हो, एक मुश्त जब पैसा आता है, क्योंकि इसमें लाइबिलिटीज प्रभावित हो रही हैं। आप खुद ही देखो, संपत्ति का निर्माण या संपत्ति से संबंधित कोई लाइबिलिटीज आ रही है, ठीक है। अब आपने ऋण लिया है तो आपके ऊपर लाइबिलिटीज आ गई, तो कहाँ रखोगे उसको, पूंजी खाते में, पूंजीगत अंतर प्रवाह हो गया, ठीक है। विदेशियों द्वारा भारतीयों से लिए गए ऋण, विदेशियों द्वारा भारतीयों से लिए गए ऋण का पुनर्भुगतान, यानी उसने किया गया था पुनर्भुगतान, उसने यहाँ से पैसा लिया था और यहाँ उसने क्या कर दिया, लास्ट में वापस कर दिया, ठीक है। पुनर्भुगतान भी क्या हो गया, ये अपने आप में पूंजीगत अंतर्प्रवाह हो गया, ठीक। इसके अलावा लिखो एक पॉइंट, भारतीयों द्वारा विदेशों में संपत्ति को कम किया जा रहा हो, ठीक है। लिखो भारतीयों द्वारा विदेश में संपत्ति को कम किया जाना, भारतीयों द्वारा विदेश में संपत्ति कम। अब आपको कहें सर ये कैसे हो गया, ये ऐसे हो गया, देखो अगर विदेश में संपत्ति है भारतीयों की, तो भारतीयों की संपत्ति है तो कहीं ना कहीं विदेश में भारतीय लोगों को देना पड़ता होगा कुछ ना कुछ। अगर देना ना पड़े, कम हो जाए, तो वो जो संपत्ति कम हो रही है तो उसका संपत्ति कम होगी, तो यानी वो बेच रहा होगा या कुछ कर रहा होगा तो अपने पास पैसा आएगा उसका एक मुश्त। तो संपत्ति कम करना भी अपने आप में क्या है, कैपिटल इनफ्लो है, इसको ध्यान में आप लोग रखना, ठीक है। ये यदि ये सारे के सारे एंटी हो जाए, ध्यान रखना। ये पांचवा पॉइंट वाइसी वर्षा हो जाए, सब इसका उल्टा कर दो। जैसे जैसे यहाँ लिखा है विदेशी द्वारा भारत में संपत्ति का निर्माण, तो इसका उल्टा हो जाएगा, विदेशी द्वारा भारत में संपत्ति को बेचा जाना पहला। दूसरा, भारतीय द्वारा विदेशियों से ऋण लिया जाना, तो इसका उल्टा हो जाएगा, भारतीयों द्वारा विदेशियों को ऋण दिया जाना। तीसरा हो जाएगा विदेशियों द्वारा भारतीयों से लिए गए ऋण का पुनर्भुगतान, इसका उल्टा होगा, विदेशियों द्वारा भारतीयों के लिए गए पुनर्भुगतान का नहीं, भारतीयों को दिए गए ऋण का वापस करना, यानी इन सब का उल्टा हो जाएगा, यानी पांचवें पॉइंट का उल्टा हो जाएगा, तो इसको बोलते हैं पूंजीगत बहिर्गमन, ठीक है। तो एक सिक्स पॉइंट लिखो, समझ जाना आप लोग, ठीक है, पूंजीगत बहिर्गमन, यानी इसको बोलते हैं इंग्लिश में क्या, कैपिटल डाउट, मतलब कैपिटल आउटफ्लो, ठीक है, कैपिटल आउटफ्लो लिखो इसको इंग्लिश में, कैपिटल आउटफ्लो। ये क्या चीज होती है बच्चों, इसमें लिखो पांचवें, ये बिंदु संख्या पांच का उल्टा, ऐसा लिख दो सब आप, सब आप समझ जाओगे, ठीक है, बिंदु संख्या पांच का उल्टा, यानी जितने भी बिंदु संख्या मैंने पांच में लिखे इसके जस्ट एंटी हो जाएंगे, तो आपका क्या हो जाएगा, पूंजीगत बहिर्गमन। अब सोचो, अब कई बच्चे ऐसे होंगे उनके ये समझ ही नहीं आ रहा होगा कि इसको हम याद कैसे करें या कैसे पढ़ें। ये सब कॉन्सेप्ट है, इसको याद न याद करना है ना कुछ करना है। ये जब आपको पढ़ाया गया था Capitalaccount ये होता है, Capitalaccount में कौन से, कल मैंने आपको ये पढ़ाया नहीं, बताओ कि Capitalaccount में हम संपत्तियों से संबंधित या लायबिलिटीज को प्रभावित करने वाली चीजें शामिल करते हैं, तो है तो सही भाई, ये सब के सब वही तो है। आपका है तो संपत्ति निर्माण हो रहा है, संपत्ति को बेच रहे हो या आप उधार ले रहे हो या उधार दे रहे हो, अब उन दोनों को या तो उधार दोगे या उधार लोगे, यानी आपके ऊपर या लायबिलिटी जाएगी या लायबिलिटीज कम हो जाएगी, ऐसा ही तो हो रहा है ना। अब उन दोनों को सेपरेट टर्म यूज कर दिया, एक को पूंजीगत अंतर्प्रवाह बोल दिया, एक पूंजीगत बहिर्गमन बोल दिया, कैपिटल आउटफ्लो, कैपिटल। तो ये क्या है मतलब इतना टफ, मुझे तो लगता नहीं कि आपको इतनी ज्यादा दिक्कत होगी, एक दो बार रिवाइज करना आप लोग बहुत अच्छे से समझ जाओगे, ठीक है। अब एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न लिखो, विदेशी मुद्राओं के प्रकार, मतलब विदेशी मुद्राओं के प्रकार तो क्या, एक मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट आपको यहां पे इंक्लूड करना है, उसको बोलते हैं विदेशी मुद्रा भंडारों में निम्नलिखित सम्मिलित होते हैं। अगला पॉइंट लिखो, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, मोस्ट इंपोर्टेंट, विदेशी मुद्रा भंडार, फॉरेन करेंसी, ठीक है, में निम्नलिखित सम्मिलित होते हैं, ठीक है, निम्नलिखित सम्मिलित होते हैं। अब देखो विदेशी मुद्रा भंडार क्या है बच्चों, मैं आपको बताता हूं। कुछ मुद्राएं, कुछ करेंसीज ऐसी है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जिसको विदेशी मुद्रा मतलब विदेश का मतलब ऐसी करेंसीज है जिसका जिस जिसके मतलब जो अपने आप में पूरे विश्व मान्य है, यानी आप उस करेंसी में इजीली ट्रेड कर सकते हैं। अब देखो कई हर कंट्री की अपनी करेंसी है, अब उसके पास अपनी करेंसी तो बहुत हो सकती है लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में वो चलेगी नहीं, क्या फायदा। एग्जाम्पल नेपाल को नो, नेपाल का नोट भारत में लाओगे चलेगा क्या? वो मान्यता ही नहीं है उसको। अगर हाँ डॉलर लेके आओगे, आरबीआई के पास जाओगे, एक्सचेंज कर देगा वो, ठीक है। बैंक के पास जाओगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, केंद्रीय बैंक के पास, वो एक्सचेंज कर देगा। अगर आप एक डॉलर लेके आते हो, वहां पे जहां से सोर्स वगैरह आपको बताना होगा, जो भी प्रोसीजर होती है, आपको एक डॉलर का अस्सी रुपये होता है तो अस्सी रुपये मिल जाएगा, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा है। अब आपको देखा विदेशी मुद्रा भंडार में निम्नलिखित शामिल होते हैं, यानी आप किस किस को विदेशी मुद्रा भंडार बोलोगे वो पहला लिखो फॉरेन करेंसी एसेट्स, पहला लिखो विदेशी, पहला कौन कौन सा आएगा, फॉरेन करेंसी एसेट्स, यानी विदेशी मुद्रा जो अपने आप में संपत्ति होती है, एसेट्स बोलते हैं उसको, ठीक है। तो लिखो पहला फॉरेन करेंसी एसेट्स। अब इसमें कौन कौन से आएंगे, फॉरेन करेंसी एसेट यानी विदेशी मुद्रा जो संपत्ति होती है, इसके अंदर दो आते हैं, ठीक है। एक को बोलते हैं बच्चों कन्वर्टेबल करेंसी, यानी परिवर्तनीय मुद्राएं लिखो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कन्वर्टेबल, परिवर्तनीय मुद्राएं, ठीक है, परिवर्तनीय मुद्राएं यानी कन्वर्टेबल करेंसी। दूसरे को बोलते हैं बच्चों जो परिवर्तनीय मुद्राओं में निकाले जाएंगे, यानी ट्रेजरी बिल्स, लिखो ट्रेजरी बिल्स, ट्रेजरी बिल, ठीक है। और इसमें लिखो जो परिवर्तनीय मुद्राओं में निकाले जाते हैं, जो अभी समझाता हूं, ठीक है, और क्या पेपर में आएगा वो भी बताऊं। तनी जो परिवर्तनीय मुद्राओं में निकाले जाते हैं, मुद्राओं में निकाले जाते हैं, ठीक है। अब समझाता हूं एक मिनट, जो परिवर्तनीय मुद्राओं में निकाले जाते हैं। देखो अगर कभी क्वेश्चन पूछता है इनमें से कौन कौन से विदेशी मुद्रा भंडार में शामिल किए जाते हैं, तो पहला आपको फॉरेन करेंसी एसेट्स आपको पता होना चाहिए, यानी विदेशी मुद्रा जो संपत्ति होती है, एसेट्स होते हैं, या एसेट्स को इंग्लिश हिंदी में क्या कहते हैं देख लेना वो। अब फॉरेन करेंसी एसेट्स में दो चीजें आती हैं, एक को बोलते हैं बच्चों परिवर्तनीय मुद्राएं और दूसरे को बोलते हैं ट्रेजरी बिल। ऐसे ट्रेजरी बिल लेकिन जो परिवर्तनीय मुद्राओं में निकाले जाते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि परिवर्तनीय मुद्राएं क्या होती हैं। इसमें आता है बच्चों अमेरिकन डॉलर, ब्रिटिश पाउंड, जापानी येन और यूरो, ठीक है। इसमें लिखो पहला क्या क्या आएगा, अमेरिकन डॉलर, अमेरिकन डॉलर, ठीक है। दूसरा लिखो जापानी येन, यानी जापान का, जापान की मुद्रा येन है ना, तो अमेरिकन डॉलर, जापान की येन। इसके अलावा तीसरा लिखो ब्रिटिश पाउंड और यूरो, ठीक है। यूरो मतलब यूरोजोन की, ब्रिटिश यानी ब्रिटिश की क्या है, पाउंड है, ठीक है, British pound and euro. Basically ये चार मुद्राएं हैं। अब आपको क्या करना है, आज नेट पे एक बार सर्च कर लेना कि कौन कौन सी मुद्राएं भारत की, मतलब कौन कौन सी मुद्राएं कन्वर्टेबल है, भारत में कौन कौन सी मुद्राएं परिवर्तनशील हैं, परिवर्तनीय हैं, यानी कन्वर्टेबल। अब इसका क्या मतलब होता है, जैसे आप जापानी येन लेके आए आपके पास है तो कन्वर्ट हो जाएगी, आप व्यापार कर सकते हो। मतलब उस अकाउंट्स पे, जैसे Current account का हम कोई हिसाब किताब कर रहे हैं, अगर जापानी येन में अगर आपके व्यापार हो रहा है चल जाएगा, भारत का व्यापार जापानी, जापान की येन मुद्रा में चल जाएगा, वो कन्वर्ट हो जाएगी क्योंकि वो परिवर्तनीय है, ठीक है। यूरो में चल जाएगा, ब्रिटिश पाउंड में चल जाएगा, अमेरिकन डॉलर में चल जाएगा। अब आप लेके आए पाकिस्तान का, पाकिस्तान छोड़ो, नेपाल का कुछ होगा, बांग्लादेश का कुछ होगा, वो परिवर्तनीय नहीं है, वो कन्वर्टेबल नहीं है, ठीक है। अगर भारत को जापान के साथ, सॉरी ये किसके साथ, बांग्लादेश के साथ व्यापार हो रहा है तो बांग्लादेश के पास ये करेंसीज होनी चाहिए, तब इनमें से भारत उसके साथ व्यापार कर लेगा, ठीक है। ये करेंसी नहीं है, वो अपनी दे रहा है, तो क्यों भारत व्यापार करेगा? तो इसी को विदेशी मुद्रा भंडार बोलते हैं। अगर भारत को किसी देश के साथ व्यापार करना है तो उस भारत को इन ये वाली जो, क्योंकि अमेरिकन डॉलर तो पूरे विश्व में लगभग मान्य है, आपके पास अमेरिकन डॉलर है, आप रूस के साथ व्यापार कर रहे हो तो उसको डॉलर ही पेड करना पड़ेगा, आप रुपया देके थोड़ा ना करोगे व्यापार। इसीलिए कहते हैं विदेशी मुद्रा भंडार में जो परिवर्तनीय, भारत में अगर ये मुद्राएं परिवर्तनशील हैं, यानी भारत ने इस मुद्राओं को परिवर्तनीय बनाया, तो आपके पास ही भंडार होना चाहिए। आप अंतर्राष्ट्रीय व्यापार इन्हीं से करोगे, अब आप कुछ और ही लेके जा रहे हो क्यों देगा, उसके लिए तो कुछ नहीं है, कागज का टुकड़ा हो, ठीक है। तो परिवर्तनीय मुद्राएं ये हैं। दूसरा, जो फॉरेन करेंसी एसेट्स होते हैं उसमें ट्रेजरी बिल आएंगे, लेकिन ट्रेजरी बिल, ट्रेजरी सुना होगा ना आपने, जैसे कोई अकाउंट्स में पैसा आता है उससे पहले बिल लगते हैं, ट्रेजरी उसको पास करती है, कोषागार उसको बोलते हैं। लेकिन कोषागार भी कौन से मुद्राओं फॉरेन करेंसी आएगा, ऐसे परिवर्तनीय मुद्राएं जो मुद्राओं में निकाले जाते हैं, यानी ट्रेजरी बिल जो परिवर्तनीय, यानी ऐसे बिल होंगे ट्रेजरी के भी जो इनमें निकाले जाएं, तब तो वो चेंज कर देगा, वरना वो भी नहीं करेगा, वो सिर्फ कागज का टुकड़ा हो जाएगा। पहला तो ये था फॉरेन करेंसी एसेट्स। दूसरा लिखो गोल्ड, सोना, गोल्ड, ठीक है, क्या हो गया, सोना। सोना भी जो है बच्चों परिवर्तन, ये है क्या है, विदेशी मुद्रा भंडार। अगर भारत के पास सोना है तो इसका मतलब उसके पास विदेशी मुद्रा भंडार है। क्यों? क्योंकि सोना पूरे विश्व में मान्य है, तो आप इसको विदेशी मुद्रा भंडार के अंदर शामिल कर सकते हो। अगर आपकी स्थिति बहुत खराब है तो अगर आपका गोल्ड भी है तो, तो भी चल जाएगा, क्यों? पूरे वर्ल्ड में मान्य है, ठीक है। तो विदेशी मुद्रा भंडार में क्या क्या शामिल किए जाते हैं? फॉरेन करेंसी एसेट्स। अगर क्वेश्चन पूछेगा कि विदेशी मुद्रा भंडार में इनमें कौन सा सम्मिलित है, सोना, इसके अलावा परिवर्तनीय मुद्राएं, इसके अलावा ऐसी परिवर्तनीय मुद्राएं जो ट्रेजरी बिल में हो या फॉरेन करेंसी एसेट्स, जो भी पूछे, ये सब विदेशी मुद्रा भंडार का हिस्सा हो गई, ठीक है। तीसरा लिखो बच्चों S D R, special drawing rights, most important कर देना, इसको कागजी मुद्रा भी बोलते हैं, ठीक है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स, इसको दूसरे शब्दों में कागजी मुद्रा भी बोलते हैं, कागजी मुद्रा भी बोलते हैं, ठीक है। एक्चुअली ये जो स्पेशल ड्राइंग राइट्स है, ये मैं आपको जब आईएमएफ पढ़ाऊंगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, वहां मैं इसको समझाऊंगा। अभी आप सिर्फ इसको लिखना एसडीआर, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, इसमें लिख देना आप आईएमएफ की एक मुद्रा जिसे 1969 में शुरू किया गया था, ठीक है। ये किसकी मुद्रा है? आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की मुद्रा, जो कि 1969 में शुरू किया गया था। तो अगर आप एसडीआर भी आपके पास है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स क्या होते हैं मैं आपको बताऊंगा जब इसका टाइम आएगा। अभी इसको सिर्फ विदेशी मुद्रा भंडार में कौन से सम्मिलित किए जाते हैं वो आपको समझना है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स यानी आईएमएफ की एक मुद्रा है जो कि 1969 में शुरू किया गया था, इसको कागजी मुद्रा के रूप में भी जाना जाता है। फोर्थ आपको लिखना है बच्चों आरटीपी, रिजर्व ट्रांसपोजिशन बोलते हैं इसको, ठीक है। रिजर्व ट्रांसपोजिशन लिखो आरटीपी, ठीक है। यानी इसको आप लोग क्या लिखोगे, रिजर्व, यानी reserve R E S E R V E लिख लो, reserve trans T R A N C H position P O S I T I O N, ठीक है। तो रिजर्व ट्रांसपोजिशन इसको बोला जाता है। ये भी अपने आप में क्या है, एक प्रकार के विदेशी मुद्रा भंडार है। ये क्या होता है, किसी भी राष्ट्र के आईएमएफ में कुल कोटाओं का 25% भाग जिसे परिवर्तनीय मुद्राओं में जमा करना होता है, ठीक है। अब देखो आरटीपी क्या होता है, इसके नीचे लिखो रिजर्व ट्रांसपोजिशन, ठीक है। लिखो किसी भी राष्ट्र का, अब मैं समझाता हूं, आप टेंशन मत लेना, ठीक है, अभी लास्ट है। किसी भी राष्ट्र का आईएमएफ के कोटा, कोटा का 25% भाग जिसे परिवर्तनीय मुद्रा में जमा करना होता है, कन्वर्टेबल, परिवर्तनीय मुद्रा में बताऊंगा आपको, ये अलग सा टॉपिक है, ठीक है। परिवर्तनीय मुद्रा में जमा करना होता है, होता है, ठीक है। ये होता है बच्चों चार प्रकार के विदेशी मुद्रा भंडार। आपने अखबारों में सुना होगा भारत का विदेशी मुद्रा भंडार इतना हुआ, तो विदेशी मुद्रा भंडार का मतलब सिर्फ डॉलर ही तोड़ना है। पहला चीज आएगा परिवर्तनीय मुद्राएं। भारत ने अपने अकाउंट्स पे कुछ मुद्राओं को परिवर्तनीय मुद्राओं के रूप में रखा है। बेसिकली ये मुद्राएं अभी परिवर्तनीय है। अब इसमें क्या अपडेट आया है वो आप चेक करना। हो सकता है चीन का, मेरे ख्याल से चीन की जो मुद्रा है ना, युआन है क्या है, उसको चेक कर लेना कि आया है नहीं आया, जो भी है, ठीक है। तो हो सकता है कि चीन की मुद्राएं कुछ एक आध इसमें ऐड हो गई हो, बट जितना मेरे नॉलेज में है अभी मैं इसको अपडेट कर दूंगा। आपको इसको देखो कॉमा करके इसमें ब्रैकेट में लिखो अपडेट करना है, अपडेट करना है लिख देना है, ठीक है, आप समझ जाओगे। देखो विदेशी मुद्रा भंडार में ये चीजें आती हैं। एक तो होती है परिवर्तनीय मुद्राएं जिसके अंदर आप ये लोगे, आपके देश के पास ये है तो विदेश। दूसरा ट्रेजरी बिल भी आते हैं, लेकिन ट्रेजरी बिल सब नहीं, आपके पास ना ट्रेजरी के बिल पड़े होते हैं, आप जब चाहो ट्रेजरी में लगा के उस पैसे को क्रेडिट करवा सकते हो अपने भारत सरकार या कोई अकाउंट्स में, लेकिन वो तब जबकि वो ट्रेजरी बिल इनमें निकाले गए हों, इनमें। अब पता लगा आप रुपये में निकाल रहे हो ट्रेजरी बिल, दबा के आपके देश में रुपया चलता है करेंसी के रूप में, आपने दबा के ट्रेजरी बिल बनवा दिया और वो पता लगा परिवर्तनीय है ही नहीं, क्या करोगे, कागज का टुकड़ा हो जाएगा। दूसरा, गोल्ड, विश्व लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे गोल्ड को विदेशी मुद्रा भंडार की संज्ञा दी गई है। तीसरा एसडीआर, इसको बोलते हैं कागजी मुद्रा, यानी आईएमएफ की एक मुद्रा जो 1969 में शुरू की गई थी, ये पढ़ाऊंगा। एक ये होता है बच्चों रिजर्व ट्रेस अपने आप में पोजीशन, यानी ये जो होता है ये रिजर्व, सॉरी रिजर्व ट्रांसपोजिशन, ठीक है, T R A N C H, ये क्या होता है बच्चों, किसी भी राष्ट्र का आईएमएफ के कोटा। अब मैं बताता हूं ये कोटा शब्द क्या होता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है बच्चों, उसके पास जो अकाउंट्स है, कोष है, उसके सदस्य राष्ट्र को कोटा दिया गया है कि आपके इस अकाउंट में इतने परसेंट हिस्सेदारी, इतने, हर राष्ट्र का वो क्राइटेरिया है, वो अलग अलग टॉपिक है, हर राष्ट्र का उस अकाउंट में कोटा है, इस कोटा का, जैसे अमेरिका 25% कोटा, जैसे सपोज तीस, तीस परसेंट अमेरिका का हो गया, 26% रूस का सपोज हो गया, 23% जापान का, ऐसे कुछ हर किसी का कोटा है। तो जैसे भारत का कोटा 100 रुपया है, सपोज रुपया 100 भारत का क्या है, कोटा है, तो भारत को क्या करना होगा, इस 100 रुपए में 25% भाग यानी रुपया 25 भारत को क्या करना होगा, जिसे परिवर्तनीय मुद्रा में जमा करना होगा। उस 100 में से 25 रुपया ऐसा होना चाहिए जो इन मुद्राओं में जमा हो, इनमें, ये इनमें, ताकि अगर भारत को इमरजेंसी पड़ी, संकट काल हुआ भारत में, भुगतान संतुलन की स्थिति खराब हुई, दूसरे देश को पेमेंट करना है और है ही नहीं कुछ, तो तुरंत आईएमएफ के पास जाके इस 25% में से वो पैसा बिना ब्याज के उठा सकता है। आईएमएफ ने व्यवस्था की है कि आपका जो कोटा है उसमें 25% आप हमारे पास कैसे रख दो, अब जो इसमें है कि इसमें ये आ, मतलब जो परिवर्तनीय है, ताकि अगर किसी कंडीशन में आपको भुगतान संतुलन का संकट आपके पास आता है तो आप उसको क्या कर सकते हैं, परिवर्तनीय मुद्रा होने की वजह से आप बिना इंटरेस्ट के उधार लेके, मतलब ले जाके आप उसका भुगतान कर सकते हैं। तो ये जो चीजें आती हैं बच्चों, ये विदेशी मुद्रा भंडार का हिस्सा होती है, ठीक है, इसको ध्यान रखना। भारत में सबसे ज्यादा विदेशी मुद्रा भंडार इसका है, फॉरेन करेंसी एसेट्स जो होते हैं इनका सबसे ज्यादा है, फिर गोल्ड वगैरह, एसडीआर वगैरह जो भी मैं आपको अगले क्लास में पढ़ाऊंगा। अब हमारा अगला टॉपिक क्या होगा बच्चों, विनिमय दर, एक्सचेंज रेट, मोस्ट इंपोर्टेंट। क्या होता है अवमूल्यन, क्यों अवमूल्यन से आयात जो होते हैं महंगे हो जाते हैं, निर्यात सस्ते हो जाते हैं, अवमूल्यन क्या होता है, डिवैल्यूएशन जो बोलते हैं, वो सब चीजें मैं पढ़ाऊंगा। इकोनॉमी आपकी उंगलियों में नाचने लग जाएगी, बशर्ते आपको पहली बार समझने में थोड़ा सा कठिनाई आएगी, जब आप उसको एक दो बार रिवीजन करोगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। फिर मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.